Hello everyone, good morning, welcome back to my new video. नमस्ते, स्वागत करती हूँ आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल पर और आज के डेली रूटीन ब्लॉग में। तो गाइस, आज सुबह उठी 5:30 पे और उठने का थोड़ा सा भी मन नहीं कर रहा था क्योंकि रात में सोने में इतना लेट हो चुका था ना, बारह बज चुका था और सुबह उठने का मन ही नहीं कर रहा था। लेकिन क्या करें, अभी उठना तो पड़ेगा ही। और खिड़की खोल के बाहर से इतना ताज़ा ताज़ा हवा जो आ रहा था ना, इतना अच्छा लग रहा था। आज बारिश नहीं हुआ है, रात भर तो हुआ था लेकिन सुबह बारिश नहीं है, बहुत अच्छा लग रहा है। लेकिन ये घर का जो हालत देखकर ना सुबह सुबह ही दिमाग ख़राब हो जाता है। इतना गंदा, इतना गंदा, भगवान जाने ऐसा गंदा पता नहीं कब हुआ था, इतना ज़्यादा गंदा है। लेकिन क्या करिए, अभी कुछ अच्छा करने के लिए कुछ बुरा तो होगा, होता ही होता है। तो यहाँ पे बतख बहुत ज़्यादा खुश है क्योंकि बारिश का मौसम है, हर जगह कीचड़ कीचड़ उनको बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है। उसके बाद यहाँ पे मैं कर रही हूँ ब्रश और अभी इतना मतलब जाके सोने का मन कर रहा था, पता नहीं क्या हो रहा था मुझे। और थोड़ा सा तबीयत मुझे ख़राब जैसा लग रहा था सुबह से ही, क्योंकि अभी भी मुझे जैसे भी मैं पानी पी रही हूँ ना, ऐसे मेरा सर में इतना दर्द हो रहा है। और आजकल पता नहीं मुझे दो तीन दिन से रात में नींद ही नहीं आ रहा है, मैं पता नहीं क्या हो रहा है, मुझे पता नहीं, लेकिन कुछ तो हो रहा है मुझे ये लग रहा है। उसके बाद फिर पानी पिया, नहाया, उसके बाद पूजा किया। पूजा करने के बाद आ चुकी हूँ मैं किचन में ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। और आज का ब्रेकफास्ट बहुत ही सिंपल बना रही हूँ क्योंकि हर दिन रोटी सब्जी रोटी सब्जी खा के पक चुके। मम्मी ने भी बोला कि आज रोटी सब्जी नहीं, हम खाते हैं येलो राइस, मतलब हम लोग का जो चामड़े भात होता है वो बना रही हूँ क्योंकि बहुत दिन हो गए थे खाया नहीं था। भाई भी आए थे, भाई ने भी अभी इतने दिन से घर से बाहर थे, खाया नहीं था, तो इसीलिए बोला कि बना दो। तो सबको मैंने दे दिया येलो राइस और मैं खा रही हूँ रोटी क्योंकि मुझे येलो राइस खाने का मन ही नहीं कर रहा था, मतलब चावल देखा देखने का भी मन नहीं कर रहा था, इसीलिए मैंने बनाया दो रोटी। उसके बाद जो चटनी बनाया था ना, इतना टेस्टी हुआ था। मैंने टमाटर के चटनी के साथ जो नींबू का अचार होता है ना, वो डाल के ग्राइंड किया था और उसका जो फ्लेवर आ रहा था इतना अच्छा आ रहा था। तो ब्रेकफास्ट करने के बाद मैं चली गई सीधा रूम में, क्योंकि रूम का भी तो हुलिया ठीक करना है, वैसे तो नहीं छोड़ सकती। तो जाके सीधा मैंने बेडशीट वगैरह ठीक किया। अभी बेडशीट वगैरह नहीं धोऊंगी क्योंकि जब तक घर का काम नहीं खत्म होगा तब तक नहीं धोऊंगी, क्योंकि कहीं कहीं से ना कहीं से तो धूल तो अंदर आती ही आती है। तो ऊपर से मैंने निकाला ट्रॉली, क्योंकि अभी मैं जाने वाली हूँ, आप सबको पता है, और टिकट भी कॉन्फर्म हो चुका है, लेकिन कब का है ये मैं अभी आपको नहीं बताऊंगी क्योंकि अभी बता दूंगी तो इसका सारा मज़ा किरकिरा हो जाएगा ना, तो बाद में बता दूंगी। तो अभी मैं यहाँ पे निकाली हूँ इसीलिए क्योंकि आज मैंने हस्बैंड ने फ़ोन किया था और उन्होंने बोला था कि जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह है हमारा बैंक वगैरह का, उसके बाद जो हम लोग का पर्सनल डॉक्यूमेंट्स भी है वो सारा ट्रॉली में याद आ जब आए तभी डाल देना, क्योंकि बाद में भूल जाओगी। और मैं इतना ज़्यादा भुलक्कड़ हूँ, इतना ज़्यादा भुलक्कड़ हूँ कि सामान भूलने में तो मैं माहिर हूँ, मुझे कोई हरा नहीं सकता, मैं कभी भी कहीं भी कुछ भी भूल जाती हूँ। इसीलिए मैंने सोचा कि चलो अभी हस्बैंड ने फ़ोन करके बता ही दिया है, मुझे याद भी आ चुका है, तो चलिए मतलब लगे हाथ में रख भी देती हूँ, क्योंकि अगर आ, याद जब आए तब रख दो ना तो वैसे ही पड़ा रहता है, नहीं तो फिर मैं भूल ही जाऊँगी बाद में जब मैं पैकिंग करूँगी, हड़बड़ाहट होगी तब तो मैं कितना कुछ क्या क्या भूलूंगी पता ही नहीं। और इतने दूर से अभी फिर एक डॉक्यूमेंट्स लेने के लिए यहाँ पे आए, ये तो हो ही नहीं सकता इतना दूर से, है ना।
तो इसीलिए मैंने सोचा कि चलो जब याद आए तभी वो काम कर लेना चाहिए। तो ये दो ट्रॉली को भी धूप दिखाना था, थोड़ा सा साफ़ सफ़ाई करना था क्योंकि मैंने ऊपर रखा था इसीलिए। उसके बाद सीधा चली गई किचन में क्योंकि खाने का टाइम तो हो ही चुका है। हम सुबह उठते हैं, खाना बनाते हैं, दिन में खाना बनाते हैं, रात में खाना बनाते हैं, बस हमारा काम खाना खाना खाना, इसके अलावा कुछ नहीं। और मैं कभी कभी सोचती हूँ हम इंसान कितना खाते हैं ना गाइस, कितना खाते हैं, ये पेट मानता ही नहीं है, भूख लगी जाती है। तो बस यहाँ पर मैं सब्जी काटूँ और हम अकेले तो है नहीं क्योंकि मिस्त्री लोग भी है, उन लोगों को भी देना पड़ेगा। तो जैसे मैंने सब्जी वगैरह बना रही थी वैसे मेरा पार्सल आ गया, लेकिन मैंने ऑर्डर नहीं किया था और मैं सोच रही थी कि किसने ऑर्डर किया। फिर उनको मैंने पूछा कि किसका नाम है, तो उन्होंने बोला मेरे हस्बैंड का नाम है मतलब। तो मैंने मुझे पता चल गया कि ये मेरे लिए है, गिफ्ट मिला है गाइस। मुझे इतना ज़्यादा खुशी हुई और आज पहली बार मैं हस्बैंड के गिफ्ट मतलब उनका चॉइस का मैं कुछ आ, पसंद आ रहा है तो मैं बाद में आप सबको दिखाऊंगी क्योंकि अभी मेरे पास थोड़ा भी टाइम नहीं है कि आ, मुझे खाना बनाना है। अभी खाना बना के पार्सल खोलने जाऊंगी तो लेट हो जाएगा। और चूल्हे पे मैंने सब्जी वगैरह चढ़ा के गई थी तो मुझे इतना डर लग रहा था जल ना जाए, लेकिन जला नहीं था। तो बस यहाँ पे चावल पक रहा है, सब्जी बन रहा है, मैंने कद्दू, सोयाबीन, उसके बाद मटर की सब्जी भी बनाया है क्योंकि अभी मिस्त्री लोग भी है ना, तो इसीलिए। उसके बाद चलिए आज घर का थोड़ा सा काम दिखा देती हूँ। आज सुबह से मैंने आप सबको घर का काम दिखाया नहीं। और यहाँ पे जो वॉशिंग मशीन रखने के लिए हमने थोड़ा सा ऊंचा करके बनाया था वो भी बन चुका है, वॉशिंग मशीन रख भी चुके हैं, मैंने कपड़े धो भी लिए हैं। उसके बाद फिर यहाँ पे जो सीढ़ी है वहाँ पे छत पे भी काम चल रहा है, मैं आप सबको दिखाऊंगी। और यहाँ पे आज जो टाइल लगाने का काम है वो आज लास्ट काम है, मतलब आज ख़त्म कर लेंगे। उसके बाद कल से हमारा घर थोड़ा सा ठीक ठाक लगेगा शायद, क्योंकि ठीक ठाक करना भी पड़ेगा, खुद करना पड़ेगा, दूसरे आके तो कर नहीं देंगे, तो हमें ही मेहनत करनी पड़ेगी। कोई बात नहीं, मिलजुल के कर लेंगे। तो इधर हो रहा है टाइल्स का फिनिशिंग काम वगैरह। उसके बाद फिर यहाँ पे सीमेंट वगैरह लगाने के लिए पोंछ रहे और ऊपर चल रहा है रेलिंग में रेलिंग लगाने का काम चल रहा है। फिर वहाँ पे चल रहा है जो प्राइमर वगैरह है वो लगा रहे। अभी बारिश का मौसम है ना, इसीलिए तो मैंने ऊपर जाके दिखाती हूँ आप सबको क्या क्या चल रहा है। यहाँ पे जो रेलिंग है वो पूरा लग चुका है और बहुत अच्छा दिख रहा है। जब रेलिंग लगाते हैं ना उसके बाद अच्छा लुक आता है छत का भी। तो यहाँ पे कलर कर रहे हैं देखिए। और पूजा से आगे मतलब जल्दी जल्दी सब कुछ काम ख़त्म करना ही पड़ेगा। और पापा भी यहाँ पे देख रहे हैं कि कैसा कर रहे हैं, क्योंकि अभी देखेंगे नहीं तो वो लोग अपने हिसाब से कुछ भी कर लेंगे, है ना। लेकिन कोई अगर वो बताते रहेगा कि ऐसा करो वैसा करो तो अच्छे से कर कर भी लेते हैं। तो हम यहाँ पे आ, क्या बोलते हैं ये वेल्डिंग वगैरह ये सब हो रहा था अभी, आ, क्योंकि अभी रॉड का लगाया हुआ है ना तो वेल्डिंग तो करना पड़ेगा। तो यहाँ पे वेल्डिंग हो रहा था, फिर यहाँ पे मशीन से कुछ काटा भी जा रहा था, फिर उधर प्राइमर भी लगा जा रहा था। मतलब एक ही साथ सारा काम हो रहा था। और ये डिज़ाइन मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, तीन मतलब ऐसे आधा सर्कल टाइप ना अच्छा लगता है। उसके बाद फिर चलिए अभी नीचे जाते हैं, मंडप भी लग रहा है और यहाँ मम्मी कुछ काम कर रहे थे, पता नहीं क्या कर रहे थे। तो चलिए अभी नीचे जाते हैं क्योंकि खाना मैंने गैस पे चढ़ा के आई हूँ, फिर वो जल जाएगा तो मुझे डांट खानी पड़ेगी। तो जाते हैं किचन में। और यहाँ पे देखिए इन लोगों को मैं बोली थी खाना कब खाएंगे, तो ये लोग बोले थे कि दो बजे के बाद ही खाएंगे। तो फिर मैंने सोचा चलो अभी सबको दे देते हैं, क्योंकि दो बजने के लिए बहुत टाइम है तो मम्मी बाहर ही बैठ के खा रहे हैं। उसके बाद फिर मैंने लगा लिया अपने लिए जो थाली, वहाँ पे मैंने थोड़ा सा चावल लिया है। पता नहीं आज मुझे चावल खाने का मन ही नहीं कर रहा है, भूख ही नहीं है पेट में। तो यहाँ पे दाल लिया है, उसके बाद थोड़ा सा मटर, सोयाबीन और कद्दू की सब्ज़ी लिया है, थोड़ा सा मैंने भिंडी का सब्ज़ी लिया है। बस मेरी थाली तो हो चुकी है, लेकिन जब तक मैं अपनी थाली सजाती हूँ, जब तक मैं वीडियो लेती हूँ, जब तक मैं फ़ोटो लेती हूँ, तब तक तो घर के सारे लोग खा ही चुके होते हैं। मतलब हमारे घर में इतने फास्ट फास्ट खाना खाते हैं ना तो यहाँ पे देखिए भाई खा के ख़त्म करने ही वाले हैं, पापा भी खा खा के ख़त्म करने वाले हैं, लेकिन अभी मैं बैठी हूँ। तो खाना खा के आ गई हूँ इन लोगों के पास। यहाँ पे मिस्त्री लोग काम कर रहे थे क्योंकि देख रही थी, क्योंकि अभी मैं सो भी नहीं सकती क्योंकि इन लोगों को खाना देना है ना मिस्त्री लोगों को। तो फिर जाके मैं मैं सो जाऊँगी तो फिर खाना कौन देगा? इसलिए मैं यहाँ पे वेट कर रही थी कि ये लोग का काम कब ख़त्म हो जाए, उसके बाद इन लोग को खाना दो, उसके बाद मैं थोड़ा सा आराम करूँ। और आज मेरा तबीयत थोड़ा सा ठीक नहीं लग रहा है, मुझे कमर में इतना दर्द हो रहा है, मतलब पता नहीं क्यों हो रहा है, आ, कुछ तो होने वाला है मुझे ऐसा लग रहा है मेरे साथ, मतलब तबीयत ख़राब होने वाली है ऐसा लग रहा है। उसके बाद जैसे तैसे करके वो लोग खाना खाने के लिए आ गए थे तो उन लोगों को मैंने दे दिया है खाना। वो लोग अच्छे से नीचे बैठकर खा रहे क्योंकि डाइनिंग टेबल में बैठकर नहीं खाते, बहुत ज़्यादा गंदा हो चुके थे ना मतलब कपड़े वगैरह, इसीलिए। गुड आफ्टरनून एवरीवन। सो मैंने खाना खा लिया, आप सबने देखा, और जो मिस्त्री लोग थे उन लोगों ने खाना उन लोगों ने भी खाना खा लिया है। तो अभी मैं आप सबको कुछ शेयर करने वाली हूँ। मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ, जो मेरी खुशी है वो मैं आप सबसे शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि आ, जो दुर्गा पूजा का गिफ्ट है वो मुझे मिल चुका है। तो किसने दिया है गेस करिए ज़रा, तब तक मैं ये खोलती हूँ। किसने दिया होगा, सोचिए सोचिए। तो चलिए मैं बता देती हूँ कि किसने दिया है। तो मेरे हस्बैंड ने मेरे लिए दुर्गा पूजा का दुर्गा पूजा के लिए कपड़ा भेजा है, मतलब मुझे ऑनलाइन शॉपिंग ऑनलाइन करके मतलब मुझे भेजा फ्लिपकार्ट से, उन्होंने ऑनलाइन किया था। और आ, मैं इतना ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि मतलब चार साल में आज पहली बार मैं उनका चॉइस के कलर और उनके चॉइस के कपड़े पहन रही हूँ, क्योंकि हमेशा अगर मुझे कुछ लेना होता है या उनको कुछ देना होता है तो मुझे लेके जाते हैं, उसके बाद मैं खुद चॉइस करती हूँ या वो भी बोल देते हैं कि ये कलर अच्छा लगेगा वो कलर अच्छा लगेगा। लेकिन आज फर्स्ट टाइम चार साल में उन्होंने मुझे कुछ खुद मतलब दिया है। और दुर्गा पूजा में तो अभी सब कपड़े लेते ही है, क्योंकि अभी इस बार मैंने सोचा था कि मैं नहीं लूँगी, लेकिन मेरे हस्बैंड ने मेरे लिए भेजा है तो मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि आज तक मैंने ऐसे उन्होंने कभी नहीं भेजा है। और जो खुशी होती है ना बहुत ही ज़्यादा होती है, मतलब क्या ही बताऊँ आप सबको। तो चलिए क्या भेजा है मैं आप सबको दिखाती हूँ। सबसे पहले तो उन्होंने मुझे भेजा है फ्लिपकार्ट से, क्योंकि अभी वहाँ से तो किसी को भेज भी नहीं सकते और वो आएंगे भी नहीं, तो उन्होंने मुझे ऑनलाइन ही भेज दिया है। तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और उन्होंने कल ही बता दिया था कि मेरा पार्सल आने वाला है। तो चलिए सबसे पहले मैं दिखाती हूँ क्या उन्होंने मुझे दो कुर्ती भेजा है।
और बहुत ही ज़्यादा प्यारा है, बहुत ही ज़्यादा प्यारा। मैंने पहले ही देख लिया क्योंकि इतनी एक्साइटेड थी ये देखने के लिए, क्योंकि मेरे हस्बैंड ने मेरे चार साल में आज फ़र्स्ट टाइम कुछ भेजा है तो एक्साइटेड नहीं होंगी क्या? तो ऐसे तो मुझे देते हैं, बहुत कुछ देते हैं, लेकिन उनका चॉइस का फ़र्स्ट टाइम ये है। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। सबसे पहले तो है ये मेरून कलर का जो कुर्ता सेट है और इसका डिज़ाइन देख कर ना मैं इतना ज़्यादा खुश हूँ, इतना ज़्यादा खुश हूँ। ये वी नेक है, थोड़ा सा मैं दूर चली जाती हूँ। ये वी नेक है और इसका सबसे पहले मैं पैंट दिखाती हूँ, ये इतना अच्छा है। इसके नीचे देखिए, इतना अच्छा से ये मिरर वर्क, मिरर नहीं है ये ये लेस है, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही सुंदर है। थोड़ा सा नीचे फुला हुआ जैसा रहता है। और उसके बाद फिर इसका ये दुपट्टा है। इसके बाद उन्होंने मेरे लिए ये देखिए, ये है कुर्ता, इतना ज़्यादा प्यारा है। और हाथ में भी देखिए वर्क किया हुआ है, कितना सुंदर है दोनों ही साइड। उसके बाद सबसे प्यारा तो मुझे ये नेक लगा क्योंकि मुझे वी नेक बहुत ज़्यादा पसंद है। और इसके यहाँ पे नीचे कुछ नहीं है, सिंपल है। तो ये कलर कैसा लग रहा है कमेंट करके बताना, उनका चॉइस कैसा है ये भी कमेंट करके बताना, क्योंकि मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। तो ये एक है और दूसरा भी ये, चलिए दिखाती हूँ। और ये है रेड कलर का, आ, क्योंकि अभी दुर्गा पूजा में हम लोग को जब टीका लगाते हैं तो ऐसे रेड कलर पहनते हैं। तो ये देखिए, ये रेड कलर का है और इसका जो वर्क है वो भी बहुत अच्छा है, लेकिन ये सिंपल है, इतना ज़्यादा वो नहीं है, हाथ में भी सिंपल है, लेकिन कपड़ा बहुत सॉफ्ट है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। मतलब रेयॉन भी नहीं बोल सकते, कॉटन में भी थोड़ा सा तो वो होता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। और मुझ पर कैसा लगेगा ज़रा कमेंट करके बताना। रेड कलर मैंने ऐसा कुर्ती मेरा रेड कलर का है नहीं, मैंने पहना नहीं है, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। उसके बाद इसका दुपट्टा थोड़ा सा सिफोन में है और ये रहा इसका कप, जो कुर्ते का वो है ना, उसी तरफ से लेस बना दिया है। उसके बाद सिंपल एक पैंट है बस। तो आपको कमेंट करके बताना है कौन सा आपको अच्छा लगा, रेड या मैरून, लेकिन मुझे तो दोनों ही अच्छे लगे। और आप लोगों को अगर लिंक चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं हस्बैंड से पूछ कर आप सबको दे दूंगी। और बहुत ही अच्छा है ये तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है सच्ची में। और अभी मैं पहन के नहीं दिखाऊंगी क्योंकि मैं दिखाऊंगी आप सबको दुर्गा पूजा में। अभी तो पहनूंगी तो फिर पुराना हो जाएगा ना, तो दुर्गा पूजा में पहनती हूँ, तो इंतज़ार करिएगा। और कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा गाइस। तो, तो मेरा तो दुर्गा पूजा का शॉपिंग हो चुका है और आप सब बताइए क्या हुआ।
तो देखिए गाइस, यहाँ पूरा कंप्लीट हो चुका है और कितना सुंदर लग रहा है ना। ये जो पार्ट है ये थोड़ा सा अच्छा लग रहा है क्योंकि आ, सर्कल मतलब हाफ़ टाइप का किया हुआ ना तो अच्छा लग रहा है। तो बस यहाँ पे कपड़े सुखाने के लिए रस्सी भी टांग दिया गया है, क्योंकि कपड़े तो यहीं पे सुखेंगे, अभी सुखाने की जगह तो है नहीं और बहुत सुंदर लग रहा है। जब कलर करेंगे ना तो उसके बाद बहुत ही अच्छा लगेगा। आ, देखते देखते आप सबको मैंने घर जब से बनाया था तब से मैं दिखा रही हूँ। देखते देखते हो भी चुका है, अभी बस पेंट का बाकी है तो दिखाऊँगी मैं आप सबको बाद में। गुड इवनिंग गाइस तो अभी शाम होने ही वाली है और थोड़ा सा मैं आराम करके आई हूँ। मतलब आराम तो क्या ही बोलूँ, आज तो आराम कर भी नहीं पाई क्योंकि इतना ज़्यादा मतलब काम तो क्या ही बोलूँ, खाना खाने में दो बज गया था, उसके बाद फिर इधर उधर का काम, फिर मिस्त्री लोग हैं उन लोगों को खाना करते करते पूरा मतलब तीन बज गया। उसके बाद फिर थोड़ी सी लेट गई थी तो आँख लगी थी, फिर आपको पता ही है हम लोग यहाँ पर टाइल लग रहा है तो उसकी आवाज़ से मतलब सो भी नहीं पाई। तो ऐसा लग रहा है कि बहुत थक गई हूँ, पता नहीं क्यों ऐसा फील हो रहा है मुझे और कमर में इतना दर्द हो रहा है, इतना दर्द हो रहा है मतलब भगवान ही जाने क्यों इतना दर्द हो रहा है। तो अभी बस छत पे आई थी, काम कितना हुआ बोल के वो लोग चले मतलब चले गए हैं तो काम तो पूरा कंप्लीट हो गया। अभी मैं आप सबको दिखा दी, इतना सुंदर लग रहा है। और जब हम लोग का घर कलर करेंगे ना, पेंट करेंगे, उसके बाद और सुंदर दिखेगा तो बहुत अच्छा लग रहा है। और आप सबको तो मैं बता ही रही थी, और आज का शायद टाइल भी आज का कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद फिर कल से सफ़ाई स्टार्ट, और कल का दिन है और परसों का दिन है, उसके बाद तो दुर्गा पूजा स्टार्ट हो जाएगा नौ तारीख से। सप्तमी है ना नौ तारीख को, नहीं षष्ठी है, तो स्टार्ट हो जाएगा। तो बस अभी यहाँ पे आई थी देखने के लिए। तो चलिए आज का व्लॉग मैं यहीं पे एंड करती हूँ। I hope आप सबको अच्छा लगा। और आप सबने मुझे बोला था कि दी एक दिन भी गैप मत करना, वीडियो देना, हम लोग बहुत इंतज़ार करते हैं, इंतज़ार करते हैं आपके व्लॉग का, ऐसे बोलते थे तो मुझे भी बुरा लगता है ना ऐसे बोलने से, तो मैंने सोचा चलो आज दे देती हूँ। तो I hope आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, और मेरे चैनल पे कोई नए है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, तो और ढेर सारा प्यार दीजिएगा। सो आज के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ कल के व्लॉग में। Bye guys, take care, bye.